अब ये दो transformation use करेंगे तो पहले r1 row change हो रहा है क्या हो रहा है r3 के element को हम यहाँ subtract कर रहे हैं तो यह क्या हो जाएगा देखो 0 minus 2 by 5 तो यह तो हो गया minus 2 by 5 अब यह क्या हो जाएगा 1 by 5 इसको subtract करेंगे तो यह तो 0 हो जाएगा अब देखो इसको है ना subtract यहां कर रहे है तो add हो जाएगा 1 by 5 प्लस 2 by 5 तो यह क्या हो जाएगा 3 by 5 ठीक है यह r1 change हो गया अब r2 पे आ जाओ r2 को क्या कर रहे है r2 में से subtract कर रहे है r3 के element को 1 upon 2 से multiply करके क्या कर रहे है यहां subtract कर रहे है तो देखो यहां मैं rough में कर रहा हूँ यहां rough में कर रहा हूँ देखो द्यान से र3 का यह element है अब यह r2 change हो रहा है तो r2 लिख दो 2 by 5 इसको यह तो change हो ही नहीं रहा है minus 2 by 5 यह लिख दिया अब इसमें क्या कर रहे है इसको ऐसे बोलो कि इसको 2 से divide करके r2 के element में subtract कर रहे है यह 1 upon 2 से multiply करके r3 के element में subtract कर रहे है तो क्या हो जाएगा 0 minus subtract करेंगे कि इसको 2 by 5 into 1 by 2 तो यह क्या हो जाएगा minus 1 by 5 तो यह क्या हो गया minus 1 by 5 टीक है अब इसमें आ जाओ r3 को क्या क्या है हमने 3 by 10 है हमारे पास इसमें subtract करेंगे किस से इसको 2 से multiply करके यह divide करके तो क्या हो जाएगा subtract करेंगे तो 1 by 5 into 1 by 2 तो क्या हो जाएगा ये 3 by 10 minus 1 by 10 ये क्या हो जाएगा 2 by 10 ये क्या हो जाएगा 1 by 5 तो ये क्या हो गया 1 by 5 अब फिर आजाओ हमारे पास क्या है minus 2 by 10 इसमें से subtract करना है क्या करना है minus 2 by 5 को किस से multiply करके 1 upon 2 से तो ये 2, 2 cancel हो गया ये क्या हो गया माइनेस 2 by 10 और ये क्या हो गया ये माइनेस माइनेस मिलके हो गया प्लस और ये क्या हो गया 1 by 5 तो क्या हो गया माइनेस 2 प्लस 2 2, 2 cancel हो गया तो माइनेस 2 प्लस 2 by 10 ये हो गया 0 तो यहां क्या हो गया हमारे पास 0 ठीक है यह हो गया A अब यह तो आवियस सी बात ही है तो हमारा identity matrix बन गया 0 1 0 0 0 1 तो यह जो matrix 1 है यह B matrix हो गया यह matrix हमारा I बन गया अब देखो अब हम क्या लिखेंगे अब हम क्या बोलेंगे अब हमारा A इंवर्स निकल गया A इंवर्स हमारा कौन सा matrix हो गया B matrix तो हमारा A इंवर्स क्या हो गया A इंवर्स हमारे पास क्या मिल गया A इंवर्स is equal to B और B matrix क्या है minus 2 by 5 0 3 by 5 minus 1 by 5 1 by 5 0 2 by 5 1 by 5 minus 2 by 5 यह हमारा answer हो गया अब अगर तुमारे पास यह answer सही है इसको confirm करने के लिए क्या करोगे अगर तुमारे पास exam में time है तो यह इसको जो given matrix है ना यह तो A इंवर्स आ गया जो given matrix A है तो उससे multiply करके देख लेना अगर identity matrix आ गया तो इसका मतलब answer हमारा correct है नहीं आया तो incorrect है ठीक है तो यह अभी मैंने जो solve किया ना किस मेथर से solve किया by using elementary row transformation अभी column transformation नहीं यूज किया है ठीक है तो यह हमारा क्या हो गया sorry this is यह हमारा row transformation है देख लो answer क्या है हमारे पास answer is same आया है minus 2 by 5 0 3 by 5 minus 1 by 5 1 by 5 0 ठीक है तो यह हमारा क्या हुआ by using row transformation ठीक है हमने row transformation से use करके answer निकाल लिया अब आज आते है बच्चो method number 2 by using elementary column transformation ठीक है अब अच्चो देखो method number 2 में method number 2 में क्या है कुछ नहीं method 2 गो दियान से देखो method 2 क्या है method 2 by using elementary column transformation column transformation में क्या करते है ए आई को किदर लिखते इधर is equal to a ठीक है यह हमारे पास matrix क्या given है यह हमारे पास matrix given है आई यहां लिख लिया वन जीरो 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 वन जीरो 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 वन अब ए क्या है है 2 minus 3 3 2 2 3 2 2 3 3 minus 2 2 ठीक है बचो अब ध्यान से देखो अब column transformation में क्या करेंगे इसे identity बनाना है लेकिन हमें use क्या करना है अब column transformation और इसे identity बनाएंगे जो column transformation यहां use करेंगे तो यह inverse आजाएगा ठेक है तो अब मैने identity matrix बनाने के लिए क्या बोला सबसे पहले करोगे तुम क्या कि इसको one करोगे इसको one करोगे तो एक तो रास्ता one करने का क्या है कि पहले तुम यह जो first column है ना हमारा first column इसको तुम two से divide कर दो अब column की बात करेंगे अब row की बात नहीं करेंगे अब ऐसा मैंने अल्रेडी बता रखा कि ऐसा नहीं करेंगे कि row transformation जब use करेंगे तो उसमे column transformation use कर दिया column में row कर दिया गलत हो जाएगा अब सिर्फ column column पे बात करेंगे तो मैंने क्या किया ऐसा भी कर सकते कि मैं first column को two से divide कर दो तो यह one बन जाएगा दूसरा क्या कर सकते है कि इस three को पहले column और तीसरे column को आपस में interchange कर दे ठीक है उससे भी काम बन जाएगा तो हमने क्या किया हमने चलो पहले column ही को हमने क्या कर दिये यहां भी करना होगा पहले column को two से divide तो यह क्या हो जाएगा हमारा यह अमारा हो क्या 1 upon 2 ये 0 और ये 0 ये तो second column और third column तुड़ा जाएगा 0, 0, 1 और इसको 2 से divide किया है तो ये क्या हो जाएगा 1 ये भी हो गया 1 और ये 3 by 2 ठीक है ये तो second column minus 3, 2, minus 2 और ये 3, 3, 2 ऐसे रह गया अब ये हो गया हमारे पास अब क्या देखा मैंने मैंने क्या बोला है कि जब column transformation करेंगे तो row y 0 करेंगे और row transformation करेंगे तो column y 0 करेंगे अब मुझे इसे 0 करना है इसे 0 करना है तो मैं कैसे सोचूँगा मैं सोचूँगा अगर मैं इसको 3 से multiply करके add कर दूँ तो ये 0 हो जाएगा और अगर इसको 3 से multiply करके यहां subtract कर दो तो यह 0 हो जाएगा इसका मतलब मुझे मैंने क्या change करना है C2 को C2 को मैंने क्या किया C2 plus 3C1 कर दिया तो यह 0 हो जाएगा फिर क्या करना है C3 को C3 को क्या करना है C3 में से minus 3C1 कर दिया तो यह दो transformation से यह दोनों 0 हो जाएगा तो same row transformation यहां भी यूज़ करेंगे हम लोग जो transformation यहां यूज़ कर रहे हैं तो देखो क्या है हमारे पास यह A matrix आगया अब C2 को change कर रहे हैं तो पहला column तो change होगा नहीं तो पहला column 1 by 2 0 0 रहे गया अब C2 में क्या कर रहे हैं हम लोग second column में क्या कर रहे हैं पहले column को 3 से multiply करके add कर रहे हैं पहले column के element को तो इसको 3 से multiply करेंगे तो क्या हो जाएगा यह 3 by 2 add करेंगे तो ये क्या हो जाएगा 3 by 2 इसको 3 से multiply करके add करेंगे 3 से multiply 0 तो add करेंगे तो ये 1 ही रह जाएगा इसको 3 से multiply करके add करेंगे तो ये क्या हो जाएगा ये 0 ही रह जाएगा अब क्या करेंगे 3rd column के लिए क्या करेंगे इसको 3 से multiply करके यहां third column के element से subtract कर रहे हैं तो 0 यह क्या हो जाएगा minus 3 by 2 ठीक है इसको 3 से multiply करके इससे subtract करेंगे तो 0 ही रह जाएगा अब इसको 3 से multiply करके subtract करेंगे तो 3 से multiply करेंगे 0 तो 1 minus 0 is 1 तो यह 1 हो गया अब यही काम यहां भी करेंगे तो हमारा पहला column तो change होगा नहीं 1,1,3 by 2 अब क्या होगा second column में क्या है first column को 3 से multiply करके subtract किया तो यह होगा 0 इसको 3 से multiply किया तो यह होगा 3 तो 2 minus 3 तो यह minus 1 होगा इसको 3 से multiply किया तो क्या होगा यह अच्छा यहां subtract कर रहू ना मैं लगता इसको 3 से multiply करके add किया 0 इसको 3 से multiply किया 3 3 plus 2 5 हो गया तो को एक गलती होगी न कहीं तो फिर से पूरा calculation mistake हो जाएगा C2 को change कर रहे हैं 3C1 plus 3C1 कर रहे हैं तो 3 से multiply करेंगे 3 3 plus 2 5 हो गया अब इसको 3 से multiply करेंगे तो क्या हो जाएगा 9 by 2 और यहाँ add करेंगे न तो क्या होगा हमारे पास minus 2 plus 9 by 2 तो क्या होगा minus 4 plus 9 5 by 2 यह किसके equal हो जाएगा 5 by 2 के equal हो जाएगा तो यह क्या होगी है 5 by 2 clear है अब आजाओ C3 पे पहले C1 यह क्या बोल रहा है C3 में से subtract करना है क्या minus 3 C1 तो इसको 3 से multiply करके किया तो यह तो 0 हो गया इसको 3 से multiply किया और यहाँ subtract किया तो यह भी 0 हो गया इसको 3 से multiply किया और यहाँ subtract करेंगे तो हमारे पास क्या होगा 2 minus 9 by 2 3 से multiply करेंगे तो minus 9 by 2 तो क्या होगा 4 minus 9 minus 5 by 2 यह हो गया हमारा minus 5 by 2 ठीक है अब यह हमारा question आ गया ठीक है यह हो calculus mistake नहीं हो अब क्या करना है हमें अब इसे क्या करना है इसे हमें क्या करना है one बनाना है तो one बनाने के लिए क्या किया मैंने second column को five से divide कर दिया तो c2 को change किया क्या क्या one upon five c2 कर दिया ठीक है तो यहां भी second column को 5 से divide करना होगा तो यह तो 1 by 2 हो गया, यह 0 हो गया, 0 हो गया, 5 से divide करोगे तो क्या हो जाएगा? 3 by 10 यह हो गया 1 upon 5, second column को किया, यह 0 हो गया third column और first column तो change होगा नहीं, minus 3 by 2, 0, 1 और यह क्या हो गया हमारे पास? second column है हमारा 1, 1, 3 by 2 यह हो गया 0, 1 और इसको 5 से divide करोगे तो यह हो जाएगा 1 by 2 और यह हो जाएगा 0, 0 यह तो change होगा नहीं minus 5 by 2 ठीक है अब हमारा target क्या है यह तो हमने इसको 1 कर दिया अब हमारा target क्या है इसे 0 करना तो यह 0 कैसे होगा यह तो already 0 होगया, इसे 0 कैसे करेंगे मैंने बोला ना यह 1 करने के बाद आप column operation लेके चल रहे हैं तो row y 0 करो, इसे 0 कैसे होगा simply c1 minus c2 कर देते तो यहाँ पे फिर हमने क्या क्या c1 को change क्या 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 c1 minus c2 कर दिया ठीक है तो यहाँ देखो क्या होगया यह A हो गया यहाँ भी c1 minus c2 करेंगे तो यह बताओ यह क्या होगा 1 by 2 minus 3 by 10 तो क्या हो जाएगा यह 5 minus 1 by 2 यहाँ देखो rough में मैं कर रहा हूँ यहाँ देखो 1 by 2 minus 3 by 10 तो क्या हो जाएगा 5 minus 3 by 10 क्या हो गया 2 by 10 तो ये क्या हो गया 1 by 5 तो ये हो गया क्या हमारा 1 by 5 ठीक है अब इसको subtract करेंगे तो क्या हो जाएगा 0 ये हो गया minus 1 by 5 ये 0 हो गया ठीक है अब ये तो 3 by 10 रह गया ये 1 by 5 हो गया ये 0 हो गया ये माइनस 3 by 2 हो गया ये 0 हो गया ये 1 हो गया ठीक है और यहां क्या हो जाएगा ये subtract कर रहे हैं तो ये तो 1 हो जाएगा 1 minus 1 0 3 by 2 इदर से subtract करेंगे तो ये 1 हो गया अब 3 by 2 minus 1 by 2 तो 2 by 2 1 हो गया और यह 0 हो गया यह 1 हो गया यह 1 by 2 हो गया यह 0 हो गया 0 हो गया यह minus 5 by 2 हो गया